Hey guys, welcome back to quick update. यहाँ पर हम देखेंगे bitcoin का, क्योंकि करंटली अगर हम देखेंगे फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स एक ऐसा जोन जो करंटली अगर आप देखेंगे bitcoin की price को अच्छा सपोर्ट यहाँ पर दे रहा है एंड price के अंदर थोड़ा सा हमको बाउंस भी देखने को मिला है। बट क्या इसका मतलब ये है कि bitcoin की price के अंदर अब जितना पेन था वो ख़त्म हो गया और हमको अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा? तो उसी के बारे में हम इंपॉर्टेंट यहाँ पर जोन्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि करंटली एक जो जोन है जो बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्लियर है एंड जिसके बारे में हमने पहले भी काफ़ी बार बात करी है कि bitcoin अभी रेंज बाउंड हुआ है दो बहुत इंपॉर्टेंट जोन्स के बीच में। पहला यहाँ पर जो जोन है जहाँ पर अगर bitcoin को अपना बुलिश मोमेंटम कंटिन्यूशन में रखना है कि इसी साल के अंदर अगले तीन महीने में और अच्छा price मूवमेंट आए, तो वहाँ पर bitcoin के लिए इंपॉर्टेंट है कि bitcoin की price यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स के ऊपर एटलीस्ट दो वीक की कैंडल क्लोजिंग यहाँ पर करे। अगर वो पॉसिबिलिटी हमको यहाँ पर दिखती है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं bitcoin की price जो यहाँ पर है प्रीवियस ऑल टाइम हाई को टेस्ट कर सकती है एंड पॉसिबली वहाँ पर जिस तरह का रिएक्शन होता है उससे ऊपर भी यहाँ पर जाए। लेकिन अगर वो चीज़ नहीं होती है तो पॉसिबिलिटी ये है कि हम रेंज बाउंड रह सकते हैं एंड फिर वहाँ पर डाउन साइड में हमारे लिए जो एक बहुत रिस्की एरिया बन जाता है वो यहाँ पर है फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स, जो करंटली आप देख सकते हैं bitcoin की price जो है इस लेवल पे काफ़ी अच्छा जो सपोर्ट है bitcoin की price को यहाँ पर मिल रहा है। इनफैक्ट जब भी यहाँ पर price आ रही है, एक अच्छी चीज़ देखने की ये है कि price के अंदर जैसे ही हम इस लेवल पर टच कर रहे हैं हमको उसके बाद एक अच्छा बाउंस यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ऑलमोस्ट तीन टाइम ये चीज़ें हमको देखने को मिली हैं पास्ट फ्यू डेज़ के अंदर, जहाँ पर जब भी फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड डॉलर्स को टेस्ट किया price में यहाँ पर बाउंस आया। एक चीज़ थोड़ी सी वरिसम की ये हो जाती है कि जब अगर price यहाँ पर स्लो ब्लीड हो रही होती है तो वहाँ पर क्या होते हैं, इतने स्ट्रॉन्ग बाउंसेज नहीं आते हैं, price मोर ओवर यहाँ पर सपोर्ट में ही रहती है, बहुत हल्के से बाउंस आते हैं, लेकिन एकदम जब सपोर्ट से वो चिपकी रहती है तो वहाँ पर क्या पॉसिबिलिटी जाती है, कोई भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस अगर बार बार टेस्ट हो रहा है, वहाँ से कोई रिवर्सल या बाउंस हमको नहीं देखने को मिल रहा है, तो उसके ब्रेक होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे आप ताले पे हथौड़ा बार बार मारेंगे तो क्या होगा, ताला कभी ना कभी टूट जाएगा। तो वही चीज़ जो है अभी यहाँ पर करंटली अवॉइड हो रही है, which is important, क्योंकि अगर ये जो एरिया है, अगर बेरिश पर्सपेक्टिव से बात करी जाए, अगर ये ब्रेक हो जाता है और bitcoin के price के अंदर फोर आवर्ली डेली नहीं वीकली कैंडल क्लोजिंग, दो वीकली कैंडल क्लोजिंग आप यहाँ पर भी मान लीजिए इसके नीचे देखने को मिल जाती है, तो फिर वो सीरियस ट्रबल का जोन यहाँ पर हो जाएगा, जहाँ पर मतलब लोअर जोन जा सकते हैं and then we have to see कि ऑल टाइम हाई मतलब पॉसिबली इस साल के अंदर वो हिट नहीं होगा। तो इसलिए ये एक जोन है जो आप क्लोजली देखें यहाँ पर, स्पेशली वीकली कैंडल क्लोजिंग के टाइम पे। एंड बुलिश पर्सपेक्टिव से हमको जो जोन देखना है यहाँ पर वो है फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स, जहाँ पर अगर price ऊपर की तरफ ब्रेकआउट भी करती है जब तक यहाँ पर हमारी दो वीकली कैंडल क्लोजिंग इस जोन के ऊपर नहीं आती, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं price जो है नए ऑल टाइम हाई पे इस साल के अंदर नहीं जा सकती। तो ये दो इंपॉर्टेंट जोन है जो मेनली आपको यहाँ पर देखने हैं and you can keep an eye on this. बाकी यहाँ पर एक और चीज़ है जिसको मैं यहाँ पर काफ़ी क्लोजली मॉनिटर कर रहा हूँ और आप भी अगर चाहें आप उसको क्लोजली यहाँ पर मॉनिटर कर सकते हैं कि अगर हम bitcoin का पूरा यहाँ पर प्रीवियस जो चार्ट है यहाँ पर हम उसको यहाँ पर निकालते हैं एंड वहाँ पर हम आरएसआई को भी पुल अप करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पर आरएसआई के लिए रहा है वो यहाँ पर अराउंड 50 से लेके 52 का जोन यहाँ पर बन जाता है, जहाँ पर जब भी bitcoin की price इस लेवल के ऊपर रही, bitcoin की price के अंदर हमको बहुत अच्छे नए हाई यहाँ पर देखने को मिले। लेकिन जब price स्ट्रगल करके इस आरएसआई लेवल के नीचे यहाँ पर आ गए, ये वीकली चार्ट्स ओपन कर रखे हैं मैंने, तो उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर bitcoin के अंदर हमको डाउनफॉल देखने को मिला और बेसिकली यहाँ पर बेयर मार्केट था। ये चीज़ आप देख सकते हैं 13 एंड 14 के अंदर भी ये चीज़ हुई थी एंड यही सिमिलर चीज़ जो थी उसके बाद हमको 2016 से लेकर 17 में भी देखने को मिली, जब price फाइनली यहाँ पर इस लेवल से ऊपर निकले एंड फिर इसके ऊपर ही रह जाए, कितनी भी करेक्शन है हम इस लेवल पे हर बार बाउंस करें, यहाँ पर पूरा जो बुल रन था वो हमको देखने को मिला। लेकिन जब हम इस लेवल के नीचे फिर से ब्रेक डाउन हो गए तो यहाँ पर आप देख सकते हो बेयर मार्केट आया। सिमिलरली 2019 में जो एक थोड़ा सा शॉर्ट टर्म यहाँ पर पंप आया था उस टाइम पे भी हम इस लेवल के ऊपर थे, लेकिन जैसे ही price स्ट्रगल करी और इसके नीचे आ गए तो हमको यहाँ पर एक डंप देखने को मिला। अभी भी करंटली 2021 में हम देखेंगे तो आरएसआई लेवल पे आप देख सकते हो जब से हम आरएसआई में इस जोन के ऊपर आए हैं वीकली चार्ट्स के अंदर, तब से आप देख सकते हो यहाँ पर जो बुल रन है उसका कंटिन्यूएशन यहाँ पर चल रहा है। एंड अभी इंपॉर्टेंटली अगर आप देखेंगे जब से bitcoin की price $65,000 से नीचे डंप करी उसके बाद से यहाँ पर आरएसआई लेवल जो है थोड़ा सा ये स्ट्रगल कर रहा है इस लेवल के ऊपर होल्ड करने पे। एंड अगर आप करंटली क्लोजली देखोगे तो हम एग्जैक्टली उसी लेवल पे हैं जब भी आरएसआई थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है। तो अनदर इंडिकेटर जो यहाँ पर 50,500 के साथ जो मैं मैच करना चाहूँगा वो यहाँ पर ये है कि वीकली में यहाँ पर आरएसआई जो है वो एटलीस्ट यहाँ पर ये 52 का जो एरिया है इसके ऊपर यहाँ पर अपना सपोर्ट बनाए, पॉसिबली इस तरह से कि यहाँ पर हम ब्रेकआउट करें एंड यहाँ पर सपोर्ट बनाए और फिर इस तरह का कुछ मूवमेंट हमको देखने को मिले, तो फिर हम यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पर जो थ्री मंथ्स के अंदर अच्छा price मूवमेंट है वो हमको यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर जो आपसे आरएसआई का कोरिलेशन शेयर किया ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं पास्ट के अंदर खुद एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल यहाँ पर रह चुका है कि जब हम इस लेवल के नीचे रहे हैं तो price के अंदर किस तरह का डंप देखने को मिला और फिर वहाँ पर बुल रन नहीं आया जब तक हम उस लेवल के ऊपर नहीं गए। तो यहाँ पर भी अगर बुल रन को कंटिन्यूएशन में चलना है, अगले तीन महीने में price का राइज बहुत अच्छा होना चाहिए, तो उसके लिए इस लेवल के ऊपर रहना ज़रूरी है। अगर price यहीं इसके नीचे बार बार स्ट्रगल करती रहेगी, थोड़ा ऊपर जाए भी नीचे स्ट्रगल करे, तो then you know the real picture what is exactly happening here. बाकी करंट मूवमेंट के अकॉर्डिंग एक और चीज़ जो मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, जो आप थोड़ा क्लोजली यहाँ पर देखना, 50,500 डॉलर्स का लेवल तो आपको यहाँ पर बता ही दिया कि ये इंपॉर्टेंट जोन हो गया, दो वीकली कैंडल क्लोजिंग ऊपर आनी चाहिए। लेकिन उससे पहले एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट जोन है जिसको मैं भी यहाँ पर काफ़ी क्लोजली मॉनिटर कर रहा हूँ, आप चाहे तो आप भी कर सकते हैं, वो बेसिकली आप इसको देख सकते हैं, ये एक जो मकड़ी जाल यहाँ पर बन रहा है जो 20, 200 और 50 डेली मूविंग एवरेज का एक ये पूरा जाल है जो एक साथ यहाँ पर मूव कर रहे हैं।
एंड जब ये ऊपर की तरफ होते हैं मूविंग एवरेजेस तो बहुत स्ट्रांगली price को यहाँ पर एक तरह से रेजिस्टेंस देने की यहाँ पर कोशिश करते हैं, स्पेशली यहाँ पर 200 डेली मूविंग एवरेज। तो करंटली यहाँ पर जो ये सिचुएशन है ये काफ़ी ज़्यादा मैच कर रही है मार्च 2020 के साथ, क्योंकि यहाँ पर भी यही हुआ था, bitcoin की price जब 2019 में टॉप आउट कर गई थी और करेक्शन ले रही थी, आरएसआई लेवल वापस 52 के नीचे यहाँ पर आ रहा था, तो वहाँ पर हमको एक डेड कैट बाउंस देखने को मिला जहाँ पर सिमिलर सिनेरियो हुई। यहाँ पर एक गोल्डन क्रॉस हुआ, मूविंग एवरेजेस भी एग्जैक्टली इसी तरह से अलाइन था जैसे आज की डेट में यहाँ पर लाइंड है, और उसके बाद यहाँ पर एक क्विक डंप और फिर बड़ी फास्ट पेस के अंदर रिकवरी, जहाँ पर हमको करंट ये जो बुल रन है वो देखने को मिल रहा है। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है जिसको मैं करंटली यहाँ पर नोटिस कर रहा हूँ, क्योंकि एग्जैक्टली एक सिमिलर सिचुएशन यहाँ पर हमको देखने को मिल रही है। तो इसलिए शॉर्ट टर्म के अंदर एक चीज़ जो मैं देखना चाहूँगा, फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स अगर इसके ऊपर जाना है, बुल रन का कंटिन्यूएशन यहाँ पर होना है, तो सबसे पहला जोन हमारे लिए यही होगा, जिसको एक बार हम वैसे तो ब्रेक करके ऊपर आ चुके हैं लेकिन फेल हो गए। तो अब क्योंकि ये एज ए रेजिस्टेंस काम करेगा और साथ में एक साथ मूव कर रहे हैं, तो इसको ब्रेक करने के लिए बहुत हैवी वॉल्यूम चाहिए। तो जब तक हम इन मूविंग एवरेजेस के ऊपर नहीं यहाँ पर आ जाते हैं, डेली कैंडल क्लोजिंग मिले एटलीस्ट, एंड फिर वहाँ पर price होल्ड करे और वीकली थोड़ी बेटर हो जाएगी, तब तक it will be really hard. So this is another area that you can keep an eye on. और अगर आप देख रहे हैं अभी करंटली फोर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स से लेके ये फोर्टी सेवन थाउजेंड डॉलर्स के बीच में ही है, तो तीनों मूविंग एवरेजेस यहाँ पर जो है कलेज बन के यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो इन पे भी आप आय रखना कि यहाँ पर जब अभी price आती भी है तो किस तरह का रिएक्शन होता है। अगर ये ब्रेक होता है, अच्छा क्लोज ऊपर देखने को मिले, तो वो एक पॉजिटिव इंडिकेशन होगा कि हाँ अब price जो है फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड डॉलर्स पे जा सकती है। फिर वहाँ पर जाके हम देखते हैं कि price का जो मूवमेंट है किस तरह से होता है, दो वीकली कैंडल क्लोजिंग देखने को मिलती है कि नहीं देखने को मिलती है। तो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आज के वीडियो के अंदर जो आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर करी है ये थोड़ा आपको क्लैरिटी दे एंड आपकी ट्रेडिंग सेटअप के अंदर भी थोड़ा सा आपको किसी तरह का यहाँ पर वो हेल्प यहाँ पर प्रोवाइड कर पाए। बाकी यहाँ पर इस वीक के अंदर थोड़ा सा आप ये ध्यान रखना कि Infrastructure Bill जो है तो उसके ऊपर डिस्कशन होगा यूएस के अंदर, जहाँ पर पॉसिबली उसको पास करने की कोशिश करी जाएगी। वहाँ पर crypto currency को लेकर भी एक क्लॉज है जिसके ऊपर काफ़ी बातें और डिबेट वगैरह हुई है। जो लास्ट टाइम जब इनका सेनेट में डिस्कशन हुआ था उसके ऊपर वोटिंग हुई थी, उसको पास कर दिया गया था। अगर आपको नहीं पता हम किस चीज़ के बारे में बात करें तो हमारा पुराना वीडियो जो है इसको आप देखना। तो अभी यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि यहाँ पर जो अब ये बिल यहाँ पर जब हाउस के अंदर आ रहा है पास होने के लिए, जो लास्ट स्टेज बन जाती है एक तरह से, यहाँ पर क्या crypto currency को लेके कुछ अमेंडमेंट्स यहाँ पर होते हैं कि नहीं होते हैं। एंड थोड़ा सा आप ये ध्यान रखना कि जब इस तरह के इवेंट होते हैं तो वहाँ पर थोड़ी हमको price के अंदर वॉलेटिलिटी यहाँ पर देखने को मिलती है, मतलब price पंप भी कर जाती है फिर डंप भी कर जाती है। तो थोड़ा सा आप केयरफुल रहना। ये लास्ट टाइम भी हमको जब सेनेट के अंदर डिस्कशन हो रहा था तब भी हमको देखने को मिला था, तो इस बार भी पॉसिबिलिटी उस चीज़ की यहाँ पर हो सकती है। तो उसी अकॉर्डिंग अपने स्टॉप लॉस और सारी चीज़ें हैं प्रॉपर तरीके से यहाँ पर लगा के रखना। बाकी रेगुलर update चाहिए Infrastructure Bill के बारे में तो आप हमारे Telegram चैनल के ऊपर ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में गाइस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, कुछ नया सीखने को मिला है, वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे भी सब्सक्राइब करिए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.